गोड मारिंग दोस्तों आपका फिर से एक बार स्वागात है मोटर गाड़ी ग्लॉक्स में और आज वो रास्ते में जब मैंने लास्ट वीडियो डाला था जिसमें आपने देखा हुआ कि मुझे वाइब्रेशन के प्राउब्लम आ रहे थे तो मैं कल एक सर्विस सेंटर गया था जबलपूर में ही टाटा मोटर्स का सुधर्शन जो यहां मदन महल रोट पे है तो बहुत ही अच्छी सर्विस मिली मुझे वहाँ पे वो बंदों ने बहुत मतलब थोड़ा टाइम लगाया दो तीन घंटे लेकिन बहुत ही इत्मिनान स अच्छे से बैलेंसिंग की है टायर की और मुझे पता नी जो मैंने रास्ते में बैलेंसिंग कराई थी वो कितनी सक्सेस्वल थी और मुझे डाउट था उसमें जो मैंने कुनूर में कराई थी तो मैंने यहां पर वापस से बार बैलेंसिंग कराई है और बैलेंसिंग तो तो यह सारे वील आउट बैलेंस थे और उसने सारे अजस्मेंट कर दी है अभी तो मैं अभी गाड़ी को चल रहा हूँ एक test drive लेकर यहां से highway पे जाएंगे और left pulling भी मुझे कल मैंने एक drive लीती अलाकि और मुझे दोनों ही शीजे कम फील होई लेकिन जब तक मैं इसको proper उस 90-100-110 की speed में drive लेकर एक confirmation नहीं ले लेता मुझे वापस फिर से निकलना है और दो-तीन दिन में फिर वो लंबी drive में मज़ा नहीं आएगा और इसके लिए बस चलते हैं एक test drive लेकर है और देखते हैं कितना कुछ फर्क पड़ा है और वो बंदे ने मतलब क्या सही किया था क्या गलत है कुछ और रीजन है क्योंकि यार मज़ा नहीं आ रहा है drive में तो कुछ और रीजन होगा ना तो दिक्कत हो जाएगी फिर प्रॉपर इसको investigate करके काम करना पड़ेगा तो चलिए अभी सीधे चलते हैं एक highway पर तो लंबा सा एक बढ़िया सा highway है यहाँ पर अर्मोस 5-6 km पर तो वहाँ पे इसको वाल्मोने टेंट पर टेस्ट कर लेंगी नहीं हुआ तो फिर से वापस सर्वे सेंटर जाके उसको बात कर लेंगी क्या है सो यहाँ Tata का service center का response बहुत अच्छा था and I loved it चोटा शहर है लेकिन बढ़िया तो चलिए पहले problem को test out करते हैं और फिर देखते हैं कि वापस से क्या problem solve हुई है तो हम आगे हैं जोगलपुर में frontier Tata Motors के service center में अच्छा प्रॉपर टार्टा से ही अब service कराई जाए और देखिए पूरी बैलेंसिंग आउत है कि जो रास्ते में बैलेंसिंग कराई थी वह प्रॉपर हुई नहीं है मुझे लगता है और सोचा है यहां से ही बैलेंसिंग करा है और देखते हैं यह आलत है दस चालेश पूरा वील उन बैलेंस होगा गाई वाइब्रेशन तो जादा तील हो गाई आई होप यह अभी चेक कर लेंगे रास्ते में आई होप यह वाइब्रेशन फिर से फील ना हो अब आई एक्डम परअबर काम कर रहे हैं वाई साथ यह देखिए यह वाला आउटर साइड में लगेगा फिफ्टी लगेगा इनर साइड में तो यह दोनों साइड का बैलेंसिंग का रीडिंग होता है आउटर साइड ने बोले तो यह जो आपको पूरा वील दिख रहा है वील का आउटर पेरिफरी और एक इनर पेरिफरी तो आउटर पेरिफरी पे 15 इनर पेरिफरी पे 10 चलिया है वह माग है हाईवे पे और अभी टाइम है गाड़ी को टेस्ट करने का तो अभी अपन ने 3rd gear 40 की speed में 60 80 तो यह अभी cemented road है इसलिए vibration है जो आपको मेरे mobile पे दिख रहा होगा अभी हम अराम से 80 पे चल रहा है तो फिलहाल तो 70 में 70 में तो कुछ नहीं है एक पर इसको थोड़ा सा एक्सिलरेट करूं और 80 तक लेके आऊ हूं almost 90 85 90 यहाँ भी इस टेरिंग पे कोई vibration नहीं है जो भी है वो road के कारण है ठीक है तो फिलहाल 90 तक तो कुछ भी नहीं है तो जो बैलेंसिंग होई है वो प्रॉपर होई और यह भाई अराम से स्टंड मारता हुआ वीच में तो ऐसे केरफूल भी चलाना है एक तम हाइस्पीड इससे ले मैं एक्सलरेट नहीं कर रहा हूं क्योंकि यह थोड़ा सा एक्स्ट्रेंशल एर और बाइक से कहीं से भी ल 90-100 के आसपास भी लेके जा रहा हूं तो फिलहाल स्टेरिंग में अब कोई भी वाइब्रेशन नहीं है और अपनी बीस्ट वापस से ड्राइफ कर रही है इस स्टेबल एंड ब्लान्टेट जो मज़ बीच में थोड़ी सी टेंशन हो गई थी और यह दो चमिंटेरpiej होता है यह थोड़ी सी जो कॉंक्रीट की रोड होती है यह तनी स्ट्रेट और सूूथ्न होती है यह के Eckंसर् реш नहीं होती है और यह दे everyone काड़ी एकदम स्टेरिंग दोनों हाथ हटा देने के बाद एकदम डेट स्ट्रेट चल रही है तो अराम से हम अभी 90 से 100 की स्पीड में जिसमें हमको वाइबरेशन फील हो रहा था हम अराम से देखे हैं 100 की स्टीट पे क्रूस कर रहा है और अभी स्टेरिंग इस टेबल अज मतलब अकदम प्लांटेट अभी कोई भी दिक्कत नी है तो फाइनली जो प्राप्लम था वो था बैलेंसिंग का ही और अब एक्तम confidence आ रहा है चलाने में और एक्तम मज़ा आ रहा है तो मैंने थे एक ड्राइफ का भी मज़ा ले लिया इसी दौरान लंबी सी एक प्यारी एक test drive हो गई उसके बाद क्योंकि यह service center अच्छा था था यदि कुछ issue होता तो उनने बुला था कि आप test drive करके में ब यहां पर जाकर आप balancing करवाईए और आपका problem हो जाएगा दूर 90% यदि कुछ और खुदा नखासता कुछ और problem है तो तो अभी तक तो मुझे लग रहा है कि कोई problem नहीं है और अब मैंने मतला अभी तक क्या एकदम चला के देख लिया मज़े से एकदम कुछ भी कोई भी issue गाड़ी में एकदम मस्त चल रही है मज़ा आगया भी drive करके तो अपनी drive back home भी काफी अच्छी होने वाली है तो चलिए यही कुछ था इस वीडियो में क्योंकि मुझे करनी थी testing और आप सब भी कोई बताना थे थी कोई ऐसा issue face कर रहा है तो तो यदि आपको वीडियो अच सब्सक्राइब कर लीजेगा क्योंकि अब हम धीरे धीरे थोड़ा बोलते भी जा रहा है और थोड़ा सा sincerity से regular videos अपलोड करेंगे जो informative होंगे सो चैनल को सब्स्राइब कर लीजे ऐसी ही अच्छी जानकारियों के लिए मोटर गाड़ी व्लॉक्स को और मिलते हैं अगले ही किसी अच्छे से informative वीडियो में जहां आप कुछ value edition कर पाए हम सो थैंक्यू very much for watching देखते रहे हैं मोटर गाड़ी व्लॉक्स